इमेल के लाब पर निबंध इमेल Electronic Mail का संख्शिप्ति करन है Electronic संचार साधनों के द्वारा पत्र वेवहार को Electronic Mail कहते हैं इंटरनेट के चलन से आजकल अपने संदेशों के आदान प्रदान के लिए इमेल का वेवहार व्यापक स्तर पर हो रहा है इस प्रकार के Electronic पत्र वेवहार से समय एवं धन दोनों की बचत होती है इमेल तृत गती का पत्र वेवहार है इसमें कुछ सेकेंड में ही संदेश दुनिया के एक कोने से दूसरे कोने में पलक जपकते ही पहुच जाता है वस्तता इमेल कंप्यूटर नेटवर्क पर उपलब्ध ताक सुविधा का एक विस्तरत रूप है जब कई स्थानों पर उपलब्ध कंप्यूटर एक दूसरे से जुड़ते हैं तो उन में संदेशों का आदान प्रदान बढ़ा ही सहेज हो जाता है इंटरनेट नेटवर्कों का नेटवर्क है और थात उसमें छोटे छोटे नेटवर्कों का परस पर संबंधित बड़ा नेटवर्क है इसलिए इसमें भी प्रयोग करता एक दूसरे से बहुत ही सुविदा जनक तरीके से पत्रवेवहार कर सकते हैं समानी पत्रवेवहार की तरह एलेक्ट्रोनिक मेल में भी संदेशों के परस पर आदान प्रदान के लिए पते ठिकाने की आवशक्ता पढ़ती है इसलिए यदि कहीं इमेल के द्वारा कोई संदेश भेजना होता है तो सर्व प्रथम उस पते की आवशक्ता होती है जहां पर संदेश भेजना है इंटरनेट से इमेल के आदान प्रदान की एक बड़ी विशेशता यह है कि इसमें अपने संदेश को इंटरनेट से जुड़े किसी भी कम्प्यूटर से प्राप्त किया जा सकता है और भेजा जा सकता है वविश्व में एक कहीं पर भी स्थित हो आज इमेल का प्रचलन बहुत तेजी से बढ़ रहा है पहले इमेल का प्रयोग छोटे-छोटे संदेशों के आदान प्रदान के लिए किया जाता था किन्तो आज कल दस्तावेजों के आदान प्रदान और ग्राफिक्स या द्रिश्य समागरी के आदान प्रदान के लिए इमेल का बहुत तायद से प्रयोग हो रहा है इतना ही नहीं आज इमेल के द्वारा अपनी आवाज को भी एक स्थान से दूसरे स्थान तक भेजा जा रहा है यह सब सौफ्ट्वेर जैसी इनकोडिंग योजडाओं की खोज से संबफ हो सका है आज अपने कामकाश के लिए इमेल के प्रयोग को ही सबसे भरोसे मंद माना जाता है इसलिए आज कल डाक के पते और फोन नमबर पूछने के साथ साथ इमेल पता पूछना भी लोग नहीं भूलते हैं टेलिफोन के व्यापक प्रचलन से समाज में पत्र लेखन की परंपरा धीरे धीरे लुप तो होती जा रही थी इमेल ने इस परंपरा को पुनरजिवित कर दिया आज अपने आपचारिक एवं अनपचारिक समवाद के लिए इमेल का बखूबी प्रयोग हो रहा है इंटरनेट पर ऐसी कई कमपनिया है जो संदेश के आदान प्रदान की सुविधा उपलब्द कराती है तो कुछ ऐसी भी है जो इसके साथ साथ पोस्ट बॉक्स की तरह इमेल का पता भी देती है ऐसी संस्थाओ पर अपना स्थाई इमेल पता रखा जा सकता है जो इनके सर्वर पर सुरक्षित रहता है ये सुविधाए कुछ कमपनियों द्वारा निशुल्क प्रदान की जाती है तो कुछ के द्वारा ये सुविधा प्राप्त करने के शुल्क भी अधा करना होता है इमेल के व्याबक प्रयोग के कारण ही कमपनिया इमेल भेजने के लिए शुल्क लेने लगी है निश्यल की सुविधा प्रदान करने वाली कमपनिया इसमें कुछ सुविधाओं में कटोती कर देती जैसे संदेश भंडारन के लिए इस मुरिती कोश में कम स्थार प्रदान करती है और मेले कत्रिकरन की सुविधा नहीं देती है ऐसी साइट है जो नीश्यल के इमेल समपरेक्षन की सुविधाएं प्रदान करती है जो किनी कारणों से अपने पते निरंतर बदलते रहते हैं उनके लिए डाक विभाग की तरह से इमेल में भी सुविधाएं हैं कि जिसमें पुराने पते पर आई हुई डाक नए पते पर भेज दी जाए ये सुविधा प्राप्त करने के लिए इंटरनेट पर एक मेल सेवा के वेब ठिकाने पर जाकर अपना वेवरन देते हुए पुरान पता और नया पता भार देने से ये सुवधा प्राप्त हो जाती है जिन व्यक्तियों के पास अपना कोई email पता नहीं है और इंटरनेट पर कभी कबार ही जाते हैं ऐसे व्यक्तियों को नेट पर उपलब्द मेल सर्वर पर जाकर वांशित इमेल पता ले लेना चाहिए। साइट पर पता लेने को खाता खोलना भी कहते हैं। अपना इमेल खाता खोलने के लिए अपने व्यक्तिकत कम्प्यूटर को इंटरनेट से जोड़ ले। अत्वा किसी इंटरनेट कैफे में जाकर वहां के नेट से जुड़े कम्प्यूटर पर ब्राउजर में उस वेब ठिकाने को अंकित करें। जिसकी इमेल सुविधा प्राप्त करना चाहते हैं। उधारन स्वरूप वेब ठिकानों को प्रयोकरता के समक्ष उपस्थित कर देता है। उसमें विकल्प पर करसर ले जाकर माउस क्लिक करने से इमेल खाता खोलने का आवेदन पत्र आ जाता है। इस आवेदन पत्र में पूछी कई कई आच्छे केवं आवश्चक सूचनाओं को अंकित कर देने के बाद अपना दर्ज करने का नाम और पास्वर्ड भरना होता है। यदि वह पता पहले से ही किसी उप्योग करता द्वारा पंजिक्रित है तो नया खाता नहीं खुलता और वह साइट कुछ वैकल्पिक नामों की सूची दे देता है। आप चाहे तो इसमें से कोई एक चैनित कर ले अच्छा पुना दूसरा दर्ज करने का नाम भरे। यदि इस नाम का खाता पहले से मौजूद नहीं है तो नया इमेल खाता खुल जाता है। इस खाते का प्रयोग दुनिया के किसी इंटरनेट कैफे या कंप्यूटर से कर सकते हैं।